वेलकम बैग आइस तो वर यूट्यूब चैनल डिडिटल तैयरी मेरा नाम है चेतन पारिक आर सहीरवाल कि इंगलिस वाली बुक सौल कर रहा है उसी को कंटिन्यू करता है टाइम एडिस्टेंस चेप्टर चल रहा है पार्ट नमबर 11 तो देखते हैं पहला सवाल किया है मतलब एक ट्रेन है जब रिटर्न आती है तो 20% कम स्पीड से जाती है जाने के तुल नम है आगे पूचा किया है आगे कह रहा है दे ट्रेन हाल्स पॉर हाफ एन आवर एड देस्टिनिशन स्टेशन बिफोर स्टार्टिंग ऑन दे रिटर्न जड़नी ट्रेन जो आदे गंटे के लिए रुकती है देस्टिनिशन पॉइंट पर पहुंचने के बाद में आगे कह रहा है if the total time taken for the to and fro journey is 23 hours covering a distance of 1000 km the speed of the train on the return journey is return journey के दौरान train की speed क्या थी यह आपको find करना है ठीक है तो इसको किस तरह के से करता है एवरेज speed वाले concept साही करता है देखो मान लो यह कुल मिला के यहां से यहां तक train गई और फिर यहां से यहां तक वापिस आई कुल मिला के 1000 km तेह किये गए ठीक है जब जा रही थी तो उसकी speed मान लो पांस थी जब आई तो उसकी speed क्या हो हो भी इसके साथ भी कौन वैरियेबल एक्स के साथ मुल्टिप्लाइ कर रहता हूं ताकि वैल्यू की फॉर्म में अपन निकाल सके जाते समय उसकी speed 5x थी और आते समय उसकी speed किती थी 4x थी ठीक है तेवरेज speed किती हो जाएगे देखो यहां से यह जा रहा है यहां से आ रह a plus b 5x और 4x किता हो गया 9x यह आ गई मेरी average speed ठीक है average speed यह होगी average speed किसके एकवाल होगी average speed एक तरीके से formula की form में देखा जाए तो अपन यहां पर लिख दिया लेकिन basic formula जो है total distance upon total time वो भी यहां पर लगा देता है total distance किती तया की गई गई देखो 1000 km कितने समय लगा गया 23 ग लेकिन इस 23 गंटे में से आदा गंटा तो केवल रुकने में वेस्ट कर दिया था destination पर पहुंचने के बाद आदा गंटा था अब रूके यह थे उसमें चले थोड़ी थे तो 23 पैसे आदा गंटा माइनस करेंगे किता बचे का पीचे 25 गंटे यहां पर टाइम लिखेंगे तो यह 5 बार में घट गया 5 से इसको इसको काट दिया तो यrafार में घट रहा है थिक है के उसके बाद X से यह वाला ङकट गये पांच इंटू 4, 20, ठीक है, और 20 इंटू 2 किता हो गया, 40, ठीक है, यह 40 अगर मैं यहाँ पर काटता हूं थी, किती वार में गट रहा है, 5 वार में गट रहा है, ठीक है, तो यहां से अपन देखेंगे, X की जो वेल्यो किती आ रही है, 5 इंटू 2, यानि 10 आ रही है, 5 पर आवर, option A, इस question में अपना correct answer हो जाएगा, clear है, I hope अच्छी तरीके से सवाल आपको समझ में आया है, बढ़तने अगले सवाल के और अगला सवाल क्या कह रहा है, next question है, a train increases its normal speed by 12.5% and reaches its destination 20 minutes earlier, what is the actual time taken by the train in the journey, यह कह रहा है कि एक train, जब अपनी speed को 12.5% बड़ा लेती है, तो अपनी destination पर 20 minutes पहले पहुंच जाती है, obvious सी बात है, अगर speed बड़ेगी तो time कम ही लगेगा, तो आपको पूछा गया है, कि actual time कितना है train का, actual कितने समय में train को वाँपे पहुंच जाना चाहिए, ठीक है, बड़ाबर actual जो time है, यह आपको find करना है, अब 12% है, 12% को fraction में लगते हैं, 1 by 8 लिखते हैं, यह तो clear होगा, simple सा percentage है, standard percentage है, 1 by 8, पहले अगर उसकी speed आर थी, तब उसकी speed किती हो गई, 9 हो गई, 12.5% बढ़ गई, यानि 8 के उपर 1 बढ़ गई, 8 की चीज किती बन गई, 9 बन गई, यह है old speed, यह मान लिया new speed, ठीक है, यह speed है, इन दौनों क LCM कितना आएगा, 72, तो यहाँ पर मान लिया कि total distance 72 units है, ठीक है, कुछ भी मान सकते है, total distance 72 की जगे, 1200, X, कुछ भी मान सकते है, calculation आसान रखने के लिए, इन दौनों का LCM ही यहाँ पर अपन मानेंगे, अपने पहले भी कूप सरे सवाल ऐसे किये हैं, जहाँ अपने देखा कि क्यों लेते हैं यहाँ LCM, अब आगे time निकाल देता है, distance upon speed is equal to time, distance upon speed is equal to time, यह मुझे मिल गया time, मतलब 72 units को अगर 8 के speed से चलता है, यह पुरा नहीं वाली speed से चलता है, तो 9 units का time लगता है, और नहीं वाली speed से चलता है, तो 8 units का time लगता है, दोनों time के बीच में difference किते क आदे को एक unit का difference है, किते units का difference है, एक unit का difference है, ठीक है, लेकिन actual में एक unit की value किती है, 20 minute है, difference actual में किता है, 20 minute का इता है, पहले अगर 9 minute लग रहे थे, अब अगर 8 minute ही लग रहा है, यानि इस ratio को देखा जाए जब तो 1 minute कम लग रहा है, लेकिन actual में एक थोड़ी कम लग रहा ह 180 मिनिट्स यानि पहले कितना समय लगता था 180 मिनिट्स लगते थे लेकिन अब कितना समय लगता अगर नया वाला पूछ लेता तो इसको भी से गोना करते ही किता आ जाता 160 आजाता है वाला पहले 180 मिनिट लगते थे अब 160 मिनिट लगते हैं अब उनको पूरा नावला समय पूछा है actual time तो पूरा नावला समय किता होगा option C clear बढ़ते हैं अगले सवाल के और अगला सवाल क्या कहा रहा है यह क्या रहा है कि एक व्यक्ती जब अपने स्कूल के लिए जाता है तो वो 6 मिनिट लेट पहुचेगा तो वो 6 मिनिट लेट पहुचेगा ठीक है आगे क्या कह रहा है अगले दिन वो क्या करता है अपने स्पीड को एक किलोमेटर पर गंटा बढ़ा देता है इस वज़े से वो अब अपने एक्चुल टाइम से 6 मिनिट पहले ही पहुच जाता है तो अब उसकी स्पीड कितनी है पहले धाई थी तो अब कितनी होगी साथे 3 होगी क्योंकि एक किलोमेटर पर आवर स्पीड बड़ा दी गही है और अब टाइम का क्या दे रखा है ताइम के बारे में दे रखा है अब वो 6 मिनिट पहले ही पहुच गया घख है तो इस टाइब के सवाल को करने के लिए क्या पैटरन है इसको आप द्यान से समझेंगे आगे इस टाइब के सवाल आते हैं तो आप इसी टाइब से इसी पैटरन से करने कोशिज करें सबसे आसान तरीका बता रहा हूं मैं देखो सबसे पहले तो उसकी ओल्ड लिख लेंगे यहां पर निए शूर। लेख लेंगे यहां पर यहां पर लखने की इस पीड जो ओल्ड वाली कितना है डाई है डाई को पन सिंपल फ्रेक्शन में लिख सकता हैं फाइफ बाई टू यह नहीं मैं कहाँ रहूं पुरा ने स्पीड किती थी फाइफ बाई टू किलोमेटर पर नई वाली स्पीड कितनी है साड़े तीन साड़े तीन को कितना लिख सकते हैं आपन साथ बटा दो किलोमेटर पर आवर यह पूरा नहीं स्पीड यह नई स्पीड इन दौनों का यहां पर लिखते हैं अलागी कुछ भी मान सकते हैं टोटल डिस्टेंस फिर से मैं आपको बता वह पर यह पर नहीं करना लेना किवल न्यूमेरेटर का लेना है तो पांच और साथ का इसम कितना होगा 35 होगा तो किवल आ उपर वालो का यह ले लो 35 एक तो मैंने माल लिया एक टोटल डिस्टेंस जो थी वह कितनी थी 35 उनिट्स की थी ठीक है यहां से टाइम निकाल देत और इसमें जब इसका डिवाइड लगाएंगे 35 बटा साथ और यहां पर जागा दू देखो यह कट गया किती बार में पांच बार में पांच इन्टू दू किता होगा 10 यह आगे यह पहले 14 यूनिट्स का टाइम और अब 10 यूनिट्स का टाइम ठीक है यह चार यूनिट् क्यों है क्या कि छी अपनए इक टाइम होगा है और तो चार गंटे सन्थ नहीं किया में तो चारे करने में टेड़ने क्रणेmi तो कितना थे दूसे चारिस मिनिट सका रहा लेकिन एक्टवली डिफट मेरे पास कितना है छह मिनिट और चैनल जल्दी दौनकों गीच मट ड diffé enzym कितना होता है बारा मिनिट डिफटा होता तो 240 से 12 कैसा आया इंटू डिवैड में 20 करने पर, 240 से 12 कैसा है डिवैड में 20 करने पर, यह नहीं मैं कह सकता हूँ, एक युनिट के जो वैल्यू है, वो किती है, वन अपॉन 20 है, तो यहां से आपको पूछा है, टोटल डिस्टेंस कितनी होगी, तो टोटल डिस्टेंस आपन 35 मानी है, 35 मा आप 20 से डिवैड लगा दोगे, तो आप पांसर मिल जाएगा, 5 से कार दिया, 7 वार में, 5 से कार दिया, 4 वार में, इसको डिवैड लगाए, एक वार में पूरा-पूरा जा रहा है, पीछे बचा 3 और नीचे 4, एक सही 3 बेटा 4, option number B, इस question में अपना correct answer जाए 2-4 सवाल जब ऐसे अपन करेंगे, और आप भी अपना आतों से करेंगे, तो इस सबसे best method आपको लगेगा, सबसे fastest method है, बढ़ते हैं, आगे अगले सवाल किया, और अगला सवाल क्या कह रहा है, With an average speed of 15 km per hour, a train reaches its destination in time, अगर एक train 50 km परती गंटा से चलती है, तो एक train बराबर समय पर पहुंच जाएगे, आगे कह रहा है, If it goes with an average speed of 40 km per hour, it is late by 24 minutes, अगर वो 40 km per hour से चलती है, तो 24 minutes लेट रहेगी, तो पूछा आगे सवाल में, The total journey is, तो total journey कितनी है, यह आपको find करना है, देखो, बिल्कुल सेम सवाल है, जो लास्ट वाला किया था, ऐसे ही करेंगे, इसको भी, एक तरफ old speed, यहापे लगदेंगे new speed, old speed कितनी है, 50 है, new speed कितनी है, 40 है, डौनो का LCM कितना आएगा, तो डौनो का जो भी LCM आएगा, कितना आ रहा है, 200 आ रहा है, तो 200 को मैंने मान ले, total distance, ठीक है, यहापे लगदेंगे time, distance upon speed कितना आजाएगा time, अब देखो, यह 50 km पर hour है, यह 4 गंट, 40 km पर hour है, यहापे यह जो difference आ रहा है, देखो, एक और 5 गंटे, दोनों बोगो difference कितना होता है, एक गंटे का, जो भी difference है, वो एक गंटे के अंदर होगा, एक गंटा minute के अंदर देखा जाये तो कितना होता है, 60 मिनट का, यह time gap कितना है, 60 मिनट का, लेकिन actual time gap कितना है, चोईस मिनट का है, on time पहुंचने में, और चोईस 60, 60 चैसे कैसे बना होगा, जब आपने 60 को चैसे बटा सांट से गुणा किया होगा, ऐसे भी आप निकाल सकता हो, तो 60 इंटू 2260 किया है, एक यूनिट के विल्यू कितनी है, तो आपको पुछा है कि total distance कितनी है, तो 200 को open क्या कर देंगे, चैस बटा सांट से गुणा कर दे 80 km, 80 km यनि option number D is question में अबना correct answer हो जाएगा, clear है, बढ़ते हैं अगले सवाल क्या, और अगले सवाल क्या कह रहा है, If a train runs at 40 km per hour, it reaches its destination late by 11 minutes, but if it runs at 50 km per hour, it is late by 5 minutes only, the correct time for the train to complete its journey is यह कह रहा है कि एक train जब 40 km per hour से चलती है, तो destination पर 11 minute late पहुचेगी, लेकिन अगर वो 50 km per hour से जलती है, तो 5 minutes जल्दी पहुच जाएगी, या फिर 5 minutes केवल 5 minutes का late होगा, तो आपको पुचा है, on time पहुचने के लिए, कितना समय लगता है train को, या आपको find करना है, तो इसको भी देखो इसी तरीके से करेंगे, old speed, यह आप लिख देंगे new speed, ठीक ह old speed कितनी है, 40 km per hour, new speed कितनी है, 50 km per hour, मतलब पहले 40 से चलता था, अब 50 से चल रहा है, speed को बढ़ा दिया गया, तो speed को बढ़ा है, जबी तो पहले देखो, 11 minutes का late हो रहा था, speed बढ़ाने के वज़े से ही, तो अब केवल 5 minutes का late हो रहा है, ठीक है, तो इसको इन दोनों का LCM कित आ जाएगा, 60 minutes आ जाएगा, लेकिन ये 60 minutes नहीं है, ये 60 minutes तो केवल इन ratio की terms में है, actual जो time gap हो कितना है, 60 minutes का नहीं है, actual time gap है, देखो, 11 minute late और 5 minute late, एक जगह पर आप 11 minute late जा रहो, अगले दिन आप उसी जगह पर 5 minute late जा रहो, तो दोनों केसिज में time का difference कितना है, 6 minute का difference है, 11 minute late जाना, 5 minute late जाना, दोनों के बीच में difference कितना है, का रहा, 6 minute का रहा, यानि actual जो difference है, वो 60 नहीं है, कितना है, 6 है, तो यहाँ पर आपने क्या किया, divide में 10 किया है, तो यहाँ पर भी क्या कर लेंगे, divide में 10 कर लेंगे, तो 5 बटा 10 देगो, ये 5 तो गंटे है, into 60 कर तो minute में change होगे, और बटा 10 कर लेंगे, तो ये कितना आ जाएगा, देखो, यहाँ से 30 minute, कितना आ जाएगा, 30 minute, मतलब जब वो 40 की speed से चलता था, तो उसको 30 minute लगते थे, ये आगया actual time, ठीक है, अब मुझे पता है कि जब वो 40 की speed से चल रहा था, तो वो 11 minute late था, जब वो 40 तो ये 30 minute जाए, कहीं ना कहीं, अपने आप में 11 minute late है, तो on time पहुंचने के लिए, 19 minute का समय लेना चाहिए, simple चीज है, 30 minute अगर आप ले रहा हो, तो आप 11 minute late हो, तो actual में कितना आपको लेना चाहिए, 19 minute का समय लेना चाहिए, तो 30-11 कर देंगे, कितना आजाएगा, 19 और फिर comment में लिखके बताएं कि आपको कैसा लगा यह तरीका बढ़ते हैं अगले सवाल के और अगला सवाल क्या करा है अब पहला था वीडियो को pause करेंगे उसके बाद solution को यहां पर देखेंगे क्या कहा रहा है देखो सवाल कर लेता है अपन सवाल फिलाल यह कह रहा है कि रोबर्ट जो है वो साइकल पर जा रहा है ठीक है तो वो दो बज़े पहुंचता है जब वो दस किलमेटर पर आवर से जलता है लेकिन वो 12 बज़े पहुंचता है जब वो 15 किलमेटर पर आवर से चलता है ठीक है सवाल में पूछा है कि एक बज़े पहुंचने के लिए उसको किस स्पीड से चलना चाहिए यह आपको find करना है ठीक है वो ही type बन गई जो भी तक अपने सवाल किया है उसी तरीके से इसको सवाल करेंगे मैं माल लो रॉबर्ट को कई पर पहुंचना है सवाल में दिया वाए कि रॉबर्ट को एक बज़े पहुंचना है सवाल में दिया वाए कि रॉबर्ट को एक बज़े पहुंचना है ठीक है लेकिन सवाल में आगे यह भी कह रहा है कि जब वो 10 किलमेटर पर आ लेकिन अगर वह 15 km पर आवर से चलता है तो अब वह 12 बजे पहुंच गया एक गंटा पहले पहुंच गया तो यहां पर लिख दूंगा वन आवर अर्ली पहले वन आवर लेट था इस बार क्या है वन आवर अर्ली इस क्वेस्टन को थोड़ा सिंपल फॉम में यहां पर लिख दिया था कि सवाल अची तरीके समझ मारे अब आगे पूछा है कि एक बज़े पहुंचने के लिए यानि एक तरीके से क स्वाइम यहां पर लिख देंगे टोटल डिस्टेंस को ओल्ड स्पीड कितनी है देखो 10 है नियू स्पीड कितनी है 15 है डॉनों कैलसियम कितना आ रहा है तो दोनों कैलसियम लिख दिए 30 फिर से बता दू तो टोटल डिस्टेंस कुछ भी मान सकते हो तीस जरूर नहीं है कुछ भी कैलकुलेशन आसान रखने के लिए इन दौनों कैलसियम लेना सब से सही रहता है ठीक है 30 बटा 10 कर लेंगे कितना आ जाएगा 3 30 बटा 15 कर लेंगे कितना आ जाएगा 2 मतलब 30 यूनिटस की स्पीड अगर आप चल रहे हो पहले वाले स्पीड के अकॉर्डिंग आपको तीन यूनिटस का टाइम लग रहा था तीन गन्टे का टाइम लग रहा था और अब जो है 2 गन्टे का टाइम लग गन्टा क्यों बो में गैप कितना है देखो एक गंटे का लेकिन एक गंटे का गैप नहीं कितना है दो गंटे का गैप है एक गंटा लेट पहुंचना और एक गंटा जल्दी पहुंचना दौनों केसिज में गैप कितना आ रहा है दो गंटे का गैप आ रहा है एक आदमी है एक गंटे पहले पह पर हर चीज़ को अपन डबल कर लेंगे इसको भी अपन डबल कर लेंगे किता हो जाएगा देखो तीन का डबल कर लेंगे तो छे और दो का डबल कर लेंगे तो किता हो जाएगा यह चार मलत पहले उसको छे गंटे लगते थे अब उसको चार गंटे लगते हैं ठीक है इसको बीडवल कर लेंगे 30 की स्पीड एक्चुल थोड़ी यह तो केवल मानी होई इस पीड अब निकल सब्सक्राइगे तो इसको भी अपबंडबल कर लेंगे 30 का हो गया 60 एक्षब जो सबक्राइब कर 10 किलेमेटर है Uhr से जाता है तो मुझे यह पता है कि जब इस स्पीड से चल रहा है, दस की स्पीड से चल रहा है, तो उसको 6 गंटे का समय लग रहा है, और अगर 6 गंटे का समय लग रहा है, तो यह कहीं ना कहीं अपने आप में 1 गंटा लेट है, क्योंकि यह स्पीड आपको 1 गंटा लेट पहुंचा रही है, तो अगर आप 6 गंटे 12 km per hour यानि option number C इस question में अपना correct answer हो जाएगा clear है चलते हैं अगले सवाल के और अगला सवाल का कह रहा है next question है Ravi walks to and fro to a shopping mall he spends 30 minutes shopping he walks at a speed of 10 km 10 km an hour he returns home at 19.00 hours if he walks at 15 km an hour he returns home at 18.30 hours how far must he walk in order to return home at 18.15 hours यह कह रहा है कि एक लड़का है Ravi नाम से वो shopping mall जाकर वापिस आ रहा है ठीक है जब वो shopping कर रहा है तो वो 30 minutes के लिए shopping करता है mall में वो 30 minutes के लिए रुकता है ठीक है आगे क्या कह रहा है if he walks at a speed of 10 km per hour अगर वो 10 km per hour के speed से जाता है तो वो गर पे 19.00 19.00 का मतलब है 7 बजे 7 बजे पहुंचता है लेकिन अगर वो 15 km per hour के speed से आता है तो वो 66 बजे पहुंचता है तो यह कह रहा है कि उसको किस speed से आना चीए ताकि वो 17.00 बजे पहुंचता है 18.00, 15.00 का मतलब कितना होगा 17.00 बजे पहुंचता है तो यह बिल्कूल सेम सवाल है जो भी अपने लास्ट वाला सवाल किया था बिल्कूल सेम टाइप का सवाल है पहले ताप वीडियो का पॉस करें खुद ट्राइ करें उसके बाद यहां पर अपना solution चेक करें कि आपने सही किया है या नहीं किया है देखो क्या करना इस सवाल के अंदर देख लेता है बही यह सवाल में कह रहा है कि पहले वो 10 km पर आवर से जलता था ठीक है लेकिन जब वो 15 की स्पीड चलता है तो वो 6.6 बजे पहुंचा 18.30 का मतलब कितना होता है सामके लेकिन सवाल में पूछ रहा है कि मुझे तो इतने बजे पहुंचना है तो इस स्पीड क्या होनी चाहिए तो 18.15 का मतलब कितना सवाच है बजे यानि एक्ट्वल जो टाइम है वो कितना होना चाहिए सवाच है बजे उसको गर पे सवाच है बजे पहुंचना है सामके लेकिन अगर वो इस स्पीड से जा रहा है तो वो 7.15 अब इतने बजे पहुंचना था लेकिन वो 7.15 कितना लेट है पहुंचना कितना लेट है पहुंचना कितना लेट है अगर वो 15 की स्पीड से जल रहा है तो वो 6.6 बजे पहुंचना कितना बजे चाहिए था सवाच है बजे लेकिन पहुंचना कब वो 6.6 बजे लेकिन पहुंचना कब वो 6.6 बजे और यहां पर पर लिख देंगे टोटल इस्टेंस ठीक है स्पीड कितनी थी पहले थी 10 और अभी स्पीड कितनी है देगो अभी स्पीड है 15 अब यहां पर एक चीज यह दे रखा है कि 30 मिनट के लिए तो यह रहा है यहां मोट गोखितनी है 10 अच्छेम को दो और के बीच में जो time gap कितना है 30 minute का gap कोई आदमी किस इस्तान पर 15 minute लेट पहुंचा और एक दूसरा आदमी 45 minute लेट पहुंचा दौनों आदमियों में अपस में जो time gap कितना है 30 minute का gap है simple से जीज़ है तो यहां पर आगया 30 तो यह जो 60 कितना है 30 में 30 में 30 है आदा किया और आदा किया तो इसको वह अपन किया कर लेंगे आदा ताकि यह जो 30 distance मिर सके यह तो अपन ने किबल मानी है अच्चोल डिस्टेंस अब निकले की तो कैसे निकले की 30 को आदा कर लोक तो पंद्रा किलिमेटर तो यह है उस जरनी की एक्चुल स्पीड आगे मेरे पास 15 ठीक है और यह जो तीन है इसका भी आप आदा कर लोगा किता आजाएगा थ्री बाई टू आवर्स किता आगे है थ्री बाई टू आवर्स का मतलब किता 90 मिनट यानि यह है पहले वाला समय कि नहीं ना कहीं 55 मिनट लेट है ऑन टाइम पहुंचने के लिए अपको क्या करना पड़ेगा इस नबबे में से 55 को मैनस करना पड़ेगा तो पिछे किता बचे का 55 मिनट यानि आपको 45 मिनट के अंदर वह दूरी कवर करनी है वह दूरी है कितनी 15 किलेमिटर यह तो अपने फ से डिवाइड करेंगे तो जो 60 से डिवाइड करते हैं वो तो 60 ऊपर चला जाएगा यहां से अटाके यहां पर में क्या लिख रहा हूं ठीक है अब इसको सौल करना है 15 से काटा देखो तीन वार में तेंक यू